तेसा है, सपाही ने द्रैवर से कहा जब मैंने इशारा किया तो तुम रुके क्यों नहीं। द्रैवर माफ कीजेगा मैं यह समझाएका और आप मुझे सलाम कर रहे हैं। वहाँ बहुत फूबी यह तमाम दतारिक थे। और द्रैवर में वर्ट वर्ट आता है एक छोटे से वर्टवी का। कहीं मैं जाएगेगा, हम थोड़ी ही रेर में हादर होते हैं। दो की रीडियो वेरितासी शेयर के दूसर रुष है। आपको जाम सुझाए हैं। आपको में के लिए। आपको प्रज़ा में शामिल करते हैं कि रज़र जुक्रमभजी हैं जिन गाहिल में आपको जाते ही आइडियो अस्वस्तर कमा लिया है पाकिस्तान से। रज़र कुछ हो है जिसने कभी इलपाग से नकीती गदारियां आज वो पहसाग से कर रहा है मकारियां। जिन्दों को जीने नहीं देते हैं लोग और दोस्त फिर भी करते हैं पनकारियां। खुश्पू तो अब दूर गई किसी और देस। घुलों में तो भरी एक ही है जिन्दों कारियां। हम दरवेश अपनी कुठिया में ही मस अच्छे। मख्स अच्छे हमें रात नहीं हाथ पी जानों के सलाश हैं और अजया लोग के से इनकेश अज़ी इनवाथ से नकीती गडालियां आज वे एक साथ एक राह मकारियां वह वह भूब यह गज़ल खे और दोस्तों एक और गज़ल समात परमाएए जो कि इन तकब हमें मौसूल गुआ है और तुम्हें तुम्हें याज को रासर नहीं पता तुम्हें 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 तुम्ह हम इन प्रोग्राम में शामिल कर रही है एक अब्दभी शकूफा जो कि हमें भेचा है राना हानी पे रभुतंगी से लिखते हैं कराची की गालिब लाइबरी के बारी विज़ाद सफर अलहसन तैजन अप्टेज की में दे रिज़ता दाती है अनके बाट सुक्सक्राजी अंप्टे पे कालती है एक लोग्रास थाज़ाद उनके पाक थी और वो कुछ बैठे लिख रहे थे खाज़ाद साब ने को कहता है और उन्हों प्रेंस में अब्धर सुना है मिर्जब साब शेर सुना तरस्री इंदास में बोले ओई खाफ नहीं है अजिए जैर तक किह रहे हों थे यह तरश्छ कर थेर साब का है हजजब साब बोले अच्छा मिर्जब साब चुनकी और कलम चोटे यह बोले स्या ठिट के शूलाना खाजा साब ने खेट तुबारत लाया, मेजबन उसी का सबर साथ दियो बोले, रहाँ चाशीर है, नेना तरजल बहुत बुरे तरीके से सुलाया था पहले, रुखेग रखा, बहुत कोबर है, यूनस मेरे पास भी इसे हवाले से एक अधवी श्रगूफा मौचूद है, वो के लाहॉड से पारलुक रखते हैं, लिखते हैं एक रोज मिर्जा गालिब की शागिर मीर महती उन्हों भाराए, देखा कि मिर्जा साहिब पांद आपने लगे, मिर्जा साहिब ने कहा भई, तो सेयद जारा क्यों गुनाकार करता है, मीर मचरू नामाने और कहा, आपको ऐ चैन को ने अजर्मता मिर्जा साहिब से कुछ रखत माईए, देखासे ने कहा, भईये पैसे हो गज़े, तुम्रे मेरे पांद आ याधे दावे, इसाब बराबर होगी या, प्रेक्या हिसाब बराबर किये, व्र्मिल प्रिग्र्ग्रेम् में एक घजल चामिल करें, जो के तोसिफ आज सिर्फ के कलम से निकली ये तालुक रखते हैं आईडियलिस्नस कलब कमालिया पाकिस्तान से हाद पाओं ये बताते हैं कि मज़़दू हूं है और मलबूस भी कहता है कि मज़भूर हूं है पकर करता हूं कि खाता हूं फक्त रिज्ज के हलाल अपना वस्थ पे कलंडर पे तो मगरूर हूं है साल तो सारा गुमनामी में कचाता है साल तो सारा गुमनामी में कड़ जाता है पस यकम मईई को ये लगता है कि मशूर हुमे पेट भर देता है हाके मेरा तक्रीरों से उसकी इस तेफले तसली पर तो रंजूर हुमे युमे मजदूर है छुटी है मेरा फाका है युमे मजदूर है छुटी है मेरा फाका है फिर भी ये दिन तो मनाऊंगा कि मजदूर हुमे मुझको परदेश लिए फिरती है रोजी आसिफ मुझको परदेश लिए फिरती है रोजी आसिफ अपने बच्चों से बहुत दूर बहुत दूर हुमे हाथ पाउं ये बताते हैं कि मजदूर हुए और मन्बूस भी कहता है तो मजदूर है बहुत लिख्वूर ये लश्म थे मजदूर के हवाले से ये कमई के हवाले से और दोस्तों बेकोर घजल आप ते समातों की नज़र करते है और लिवजल हमें भाई आसिफ की जानिव से, ये तालुद रगते हैं रेल्यू स्टेशन हैतरबाद से, लिखते हैं ये मेरा इश्ग तेरे हुस्न के असर में रहा, ये और बाद कभी न तेरी नजर में रहा, बहुत अमान का दावा किया था हाकिम ने, मगर यहां जो रहा, मैं आसमां से आया जरूर हूँ लेकिन मेरा वजूद जमी पर किसी प्रशर में रहा मिले हमें ना कभी मन्जिलें मगर हम लोग एक आफला जो चला तो सदा सफर में रहा जमाने बर में उसे मेरा हम सफर जाना जो मेरे साथ चलाना कभी सफर में रहा यजीस अपनी कहां में गुजार कराया मुझे पता ना चला दूरतियां लकर में रहा वो मुझसे मिलके मेरे तिल में राज यू आया गेया वोदूल मगर देट तक नजर में रहा यह न इच्ग तेरे हुसन के असर में रहा ये और बात कभी ना तेरी नजर में रहा सब इन दोस्त के उन्वान पर कुछ अशार हैं जो के हमें पेज़े हैं सद्रू नाज ने गुजरान वाला चे अपकी समातों की नजर करते हैं पहले मौसन भी बदलते थे जहां में लोगो अब रादों का प्रण में रहता सब जाते हैं अज नभी बन की जो गुजरा है अभी था किसी वक्त में अपना लोगो दोस्त और फैर कोई किसी का है उसमें दुश्मिन भी ना समझा लोगो सामिन अभी प्रोग्राम में वक्ते एक चुटे चे वक्ते का इन अशार को खना सब्सक्राइब रिखते हुए सामिन ये रीडियो वेरितां सी शेक्यूल सर्विस पे और आप प्रोग्राम समाथ अपाने हैं हम इन गुस्ते से पहले हम आपको दोस्त के उन्वान पर कुछ है खानों को जो को हमें सदरुनास ने गुज्रावला से भेज़े हैं तो उसी सलसले को अब हम चारी रखेंगे देखा जो पीर खा के कमीगे की तरफ अपने आपकों से बुना साथ होते जफाए दोस्तों यह हम मिले जमाने से हमारे दिल को तड़कना है हर पहाने से बिच्छी हुई राहों से जो गुजरे कभी हम हर गाम में खुई खुई खिशा हाई है वो भूल गए हम को उन्हें फुल गए हम यह दोस्त मदर दिल में खलिश अभी वही है दोस्तों से चुका रहा हूं विसाथ जिशुना से कहा खनी है अभी चमन में लगते हैं कांटे भी एक मुकाम है दोस्त और गलों में से गुलशन की आप रहता नहीं आपस की गुफतगू में भी कटने हुआ हूं और दोस्तों से तरके मुलाकार चाहिए मिज़ाज दोस्त के सांचे में ड़लता जाता है कदम कदम पे समना पढ़लता जाता है गेरों ने जो सलूप किया और उनका गिला किया फिंके हैं जब दोस्तों ने वो पत्तर समेख लूँ दोस्तों से बचाईए रूही दुश्मनों से मैं खुर निमट लूँगा सुनने वले सेंकडों हैं हम नवा कोई नहीं दोस्त इनकी बात केहना आदंगे मैफिल देखकर मुट्यों में हाक लेकर दोस्ता आए वक्ते तफन जिन्दगी भर की महबत का सिल आते में लगे तुम तकल्ब को भी इखलास समझते हो फराज दोस्तों होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला कभी नर्मी कभी सक्टी कभी उजलब कभी देर वक्ते पार बहर हाल बज़र जाता है चिदत दर्थ से शृमिंदान नहीं मिरी वका दोस्त गहरी हैं तो फिर जाखम भी गहरे होंगे ये प देरे तो समट जाेंगे एक दिन ओडूस्त याद आएगा तुझे मुझस से करेजा होना कुछ रस्मे महबत के तकाजे भी है दोस्त दिल वरना तरी याद के गाफिल तो नहीं है तरी याद भी कितनी अजब है जब आ गई तो गोया खमाने ख़ब यह कि अरे कतल के तकाजे में है तमाम बर्क खंजर की जो चम्की दोस्त पह जाने गए देखा तो सब ही लालो जो आहर लगे मुझे पर खा जो दोस्तों को तो अकसर में कुछ ना पर बहुत खूब और दोस्तो चामिल करते हैं प्रोग्याम में एक घजल जो के हमें मौसूल हुई है बही मौमद यूनस की जानिब से ये फिरोस्तों रोट रहूर से तालुक रखते हैं इनकी अस्तों कुछ यू है एक बार कर पूर दोबार लिखतो कितना है मुझ से प्यार लिखतो तरस रहे हैं बड़ी तेर से इस बार अपनी मुभबत का इजहार लिखतो व्यादा नहीं लिख सकते तो मत लिखो महबत बरे लफ्स दो चार लिखतो एक बार लिखतो मुझ तुम से इफ्ते फिर यही लफ्स सो बार लिखतो एक बार करके इतवार लिखतो कितना है मुझ से प्यार लिखतो और दोस्तों आपको बताते चलें कि हमें ये घजल पाइप आमाद यूनस ने बज़री है वर्ट सेट बेची है सबीन एक और घजल प्रोग्राम में शामल कर रहे हैं जो के हमें खालता है खान एहमेद ने मुतार था और घजल कुछ यूँ है कली गुलाब की जब शाख गुल पर खिलती है कली गुलाब की जब शाख गुल पर खिलती है कलाब बन के कहा शाख पर वो रहती है वे जो एहले चमन शाख गुल के रखवाले पदल गई हैं वही जिससे रुत बदलती है वे जो एहले चमन शाख गुल के रखवाले पदल गई हैं वही जैसे रुत बदलती है बाखबान दुष्मन चमन के पूलों का, बनाे बाखबान दुष्मन चमन के फूलों का, पजाचमन की बड़ी मातमी थी लगती है, नहीं है कोई विजया का तारो बाहर घुल्शन में हर एक शब को यहां बार भनें तो दोस्त अब इसमा के नामी मुकाबले का सवाल भी सुन दीजिए दुनिया की सबसे बड़ी फॉज किस मुल्की है। तो दुनिया की सबसे बड़ी फॉज किस मुल्की है। जाज़ा की सबसे बड़ी फॉज किस मुल्की है। जाज़ की सबसे बड़ी फॉज किस मुल्की है। जाज़ की सबसे बड़ी फॉज किस मुल्की है। रेडियो वेरिकास टीशिया कुल्क सेर्विस प्यो बॉक्स नंबर एक सिफर एक तो लाहूर पाकिस्तान और टेलिफोन है। जाज़ किस मुल्की है। और वेबसाइट पर हमारे प्रोग्राम सुनने के लिए लॉगाउं कीजिए। और वेरिकास-टेशिया.org और दोस किस मुबाइल प्रोग्राम अरहा मुबाइल नंबर पिफर तीन पिपर चार पांच नो एक तीफर पांच पांच और निए सिटेगे साथ के बैजो लेता सेशिया उज़ू सर्विस से अक्य नेए साथ एर नना एकाट दिए वो दो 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 एकाट दो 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 well झाल झाल